राधे राधे दोस्तों, मैं आचार्य पंडित गंगाधर शास्त्री यूट्यूब चैनल ज्योतिष गंगा में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम लोग चलें अंकों की रहस्यमय दुनिया में। अंकों के विषय में हम कुछ चर्चा करेंगे आपसे। आज हम अपनी जानकारी आप लोगों से साझा करेंगे और सर्वप्रथम मैं आपको अंकों का महत्व समझा समझाता हूँ कि अंक जो है, अंक शास्त्र पर ही हमारा सारा जीवन निर्भर करता है। दोस्तों, मूलांक के द्वारा या भाग्यांक के द्वारा आप अपने भविष्य को जान सकते हैं। जिनको अपनी राशि मालूम नहीं है, नहीं जानते हैं, वे अंकों के द्वारा अपना सटीक भविष्यवाणी को जान सकते हैं। अंक पर ही निर्भर है आपका चाल चलन, आपका जीवन में सुख दुख, आपके जीवन में संघर्ष या सफलता और आपका रहन सहन, आपके मित्र शत्रु, सभी बातों की आप जानकारी अंकों के द्वारा कर सकते हैं। आपका व्यापार क्या अच्छा रह चलेगा, आप नौकरी करेंगे तो कहाँ नौकरी करें जो आपका अच्छा बीते, अच्छा रहेगा। तो इन सभी बातों का व्यापार हो, नौकरी हो, शत्रु मित्र हो, जीवन में संघर्ष और आपकी सफलता, सब कुछ अंकों पर निर्भर करता है। तो आप अपने मूलांक और भाग्यांक को जानकर और आप भविष्यवाणी अपनी अपने भविष्य को जान सकते हैं। तो इसे आप बकवास न समझें, क्योंकि अंकों का महत्व तो मुझे पहले बताना पड़ेगा। मैं सब कुछ आपको बताऊंगा, लेकिन पहले इसका महत्व की जानकारी आप कर लें कि अंकों को आप क्यों जानें, अंक आपके लिए, अंक शास्त्र आपके लिए क्यों अच्छा है। तो अंकों की जानकारी करके आप अपने जीवन में सफलता शत प्रतिशत प्राप्त कर सकते हैं। आपके अंक मूलांक और भाग्यांक के अनुसार जो भी निर्देश दिया जाता हो उसका आचरण अगर आप करेंगे तो आपके जीवन में अवश्य सफलता मिलेगी। आप किस तरह के लोगों के साथ पार्टनरी करें, आपका वाहन का नंबर किस प्रकार का हो जो आपका वाहन साथ दे, कभी दुर्घटना ना हो। तो दोस्तों, इसकी जानकारी आप करके अगर ऐसा आचरण अंकों के आचरण समान जिस तरह अंक आपको निर्देशित करते हैं उस तरह का आचरण आप अगर करेंगे तो जीवन में कभी भी आप असफल नहीं होंगे। इसका उदाहरण है, नेपोलिनी ने नेपोलियन नाम रखा, सिर्फ ई को हटाया और ई को हटाते ही उसके जीवन में तरक्की ही तरक्की शुरू होने लगा। पहले उसका नाम था नेपोलियनी, तो उसने ई को हटा दिया अपने नाम से, नेपोलियन कर लिया। नेपोलियन करने के बाद उसके जीवन में तरक्की ही तरक्की होना शुरू हुआ, सफलता के चरम सीमा तक वह पहुंच गया। तो दोस्तों, आप भी इसका उपयोग करके अवश्य देखें। मैं आपके अंकों के अनुसार आपकी भविष्यवाणी बताऊंगा और आपका रहन सहन, आपका पसंद नापसंद, आपके साथी मित्र, आपके घर परिवार का व्यवहार किस तरह है, मैं सभी बातों को बताऊंगा। किस अंक के लिए किस तरह का फल मिलता है, किसको किस तरह का फल मिलता है, मैं सब कुछ उसको आपको बताऊंगा। तो आप अवश्य मैच करें अपने जीवन में, जो मैं बाद में बताऊंगा। आज मैं आपको बता देता हूं कि मूलांक और भाग्यांक अंक दो तरह के होते हैं। तो मूलांक आप कैसे निकालें और भाग्यांक कैसे निकालें, मूलांक किसे कहा जाता है और भाग्यांक किसे कहा जाता है। दोस्तों, अंक एक से नौ तक ही होता है, एक से नौ तक अंक है। तो आपकी जो जन्मतिथि है वह हो गया मूलांक, और जन्मतिथि, जन्ममास और जन्म वर्ष तीनों को जोड़कर जो निकलता है अंक, उसको कहा जाता है मूलांक, ये भाग्यांक। मूलांक जो आपकी जन्मतिथि है एक से लेकर इकतीस तारीख तक, वह हो गया आपका मूलांक। और जन्मतिथि, जन्म महीना और जन्म वर्ष, इन तीनों का जोग योग होता है भाग्यांक। तो आपको निकालना किस तरह है, जैसे मैंने कहा कि एक से नौ तक ही अंक लिया गया है, तो मान लीजिए किसी का चौबीस तारीख को जन्म हो तो उसमें चौबीस है, तो उसको क्या करना है आपको, उसमें दो अंक हैं, चार और दो और चार, इन दोनों को आपको जोग कर देना है, जोड़ देना है। तो दो और चार कितना हुआ, छः, तो आपका मूलांक हो गया छः। इसी तरह आप सभी में समझें, जैसे एक मूलांक किसका किसका होता है, एक तारीख के तारीख को जो जन्मता है, जन्म लेता है, उसका मूलांक एक है। एक, दस, उन्नीस, अट्ठाईस, इन तारीखों में जो जन्म लेता है उसका मूलांक होता है एक। जैसे एक तारीख को जन्मा तो एक, दस तारीख को जन्मा है तो जीरो का महत्व नहीं रहता, जीरो का वैल्यू अंक शास्त्र में नहीं दिया गया है, है कुछ अलग वैल्यू है लेकिन मूलांक में नहीं है। एक दस, दस का अगर जीरो हटा दिए तो एक बचा, उन्नीस तो नौ और एक को जोड़ दें तो दस हुआ, तो उसमें भी एक ही बचा, जीरो हट गया तो। और अट्ठाईस, आठ और दो दोनों को जोड़ देते हैं तो दस होता है, उसका भी मूलांक एक ही होता है। तो दोस्तों मूलांक आप इसी तरह निकालें।
और भाग्यांक किस तरह निकालेंगे कि मान लीजिए किसी का जन्म है उन चौबीस दस उन्नीस सौ अठहत्तर, उदाहरण के लिए मैं बता रहा हूँ एक डेट, तो उसको जोड़ दें, चौबीस का दो प्लस चार प्लस एक, जीरो हटा दें, प्लस एक प्लस नौ प्लस सात प्लस आठ, अर्थात कितना हो गया पूरे का योग, दो प्लस चार छः और एक सात, सात और एक आठ, आठ और नौ सत्रह, सत्रह और सात चौबीस, चौबीस और आठ बत्तीस, यहाँ भी दो अंक हो गया, बत्तीस हो गया। तो बत्तीस का तीन और दो को जोड़ दें तो तीन और दो, तीन प्लस दो बराबर पाँच, आपका भाग्यांक हो गया पाँच। तो दोस्तों चौबीस दस उन्नीस सौ अठहत्तर के जन्मे लोगों का भाग्यांक होता है पाँच और मूलांक हो जाता है छः। एक बात यहाँ और है दोस्तों, मूलांक और भाग्यांक दोनों अगर समान ही हो, एक ही हो, तो उससे भी मनुष्य को उस मनुष्य को जीवन में संघर्ष करना पड़ेगा, उसका जीवन संघर्षमय होगा। तो आज मैंने आपको बताया कि मूलांक और भाग्यांक आप किस प्रकार निकालें। अब मैं आपकी भविष्यवाणी बताऊंगा। मूलांक एक के लिए वाहन का नंबर क्या हो, मूलांक एक के लिए उसका व्यापार क्या हो, किस व्यापार से उसे सफलता मिल सकती है, उसके जीवन में कैसे संघर्ष होंगे, उस, उसका कौन-कौन से मूलांक वाले पार्टनर हो सकते हैं, इन सभी बातों को आपको मैं दोस्तों बताऊंगा। आप मेरा वीडियो को अवश्य शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को टच करें। मैं जो भी नया वीडियो डालूंगा उसमें उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए दोस्तों, आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम कर देता हूं और मैं अगला जो वीडियो सब बनाऊंगा उसमें आपको एक दो तीन चार मूलांक के अनुसार किसका क्या बिजनेस सेट करेगा, किसके कौन से पार्टनर होंगे, इस तरह की चर्चा हम करेंगे और वीडियो डालते रहेंगे और आप इससे लाभ उठाएं। आइए दोस्तों, आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं। राधे राधे दोस्तों।